कि ​​ हिलो शूटर हमारा आज का टॉपिक है शाइटर टैइम आज मैं आपको ब्तूंगा कि साइटर टैइम को हमें किस तरह से डिवाइड करना है क्योंकि साइटर मैच के उपर असर डालता है, तो और साइटर टैइम में बहुत साले थोर्स आते हैं तो उसके लिए हमने Sighter Time को किस तरह से Divide करना है तो आज इस टॉपिक में आपको Sighter Time के बार में बताया जाएगी जैसे कि आप सभी Shooter को बताया कि हमें Sighter के 15 मिनट के लिए तो हमने यही देखना है कि इन 15 मिनट के अंदर हम किस तरह से इन 15 मिनट को हम Divide करें आपको सबसे पहले Shooter ने क्या करना है जो पहला Minute है एक मिनट के अंदर अपनी Position को आपने लेना है पोजिशन को लेने के साथ साथ आपने इस एक मिनट के अंदर गोली को भी चला के देख लेना है एक शॉर्ट चला के देख लेना, एक शॉर्ट चलाना उस समय इसलिए ज़रूरे है, ताकि आपको पता लगा किस्टल है, जो ठीक वर्क कर रही है कि नहीं, क्योंकि अगर प्रोब्लम होगी तो आप इसी समय पे प्रिस्टल की रपेरिंग कर सकते हैं, या प्रिस्टल को आप अगर change करना तो वो change भी कर सकते हैं जो बाइक अगले 3 मिनिट हैं हमाल पास उस 3 मिनिट में shooter ने holding करनी है वहाँ पे आपको इतना proper 10 मिटर का distance मिल जाएगा जो आप 10 मिटर के distance के उपर holding करेंगे आपका हाथ भी रुकने लग जाएगा और 3 मिनिट की ये holding आप क्या करने है शूटर को कि 10 गोलियों के अंदर next 10 शॉट के अंदर शूटर ने अपनी पिस्टल को सेट करना है और ये 10 गोलियां जो चलानी है शूटर ने एक एक मिनिट के अंदर चलानी है यह नहीं कि हवड़ा दबनी में फड़ा फड़ा से चला दी तो आप एक एक मि तो आपने उसमें कुछ नहीं करना है आप कमांड की बेट कि लिए स्टॉप की और मैच जब स्टार्ट होता है तो उसकी बेट किजिए जब आप इस टाइप से अपने टाइम को डिवाइड करेंगे तो अपने जो फोट आते हैं वो बिल्कुल भी नहीं आएगे अपना प्रोपर जो मैच है वो भी बाद में बहुत ही अच्छा जाएगा